एक स्टड़ी हुई 15,000 पेसेंट्स पे जिनकों की स्टमक डिस ओर्डर थे पेट में खराबियां थी यह पता लगाने की कोशिस की जा रही थी कि यह जो स्टमक डिस ओर्डर हैं वो क्या किसी फिजिकल रिजन के वदेसे हैं या फिर मेंटल रिजन के वदेसे तो पता है 20% लोगों को जिनकों की स्टमक डिस ओर्डर थे उनका कोई फिजिकल रिजन ही था उनका था मेंटल रिजन दिमाग का डर दिमाग की चिंता जिनके वज़े से वह बिमार पड़ रहे थे बिलकुल बेसक मैं यही कहना चाहता हूं कि रियल लाइफ में भी इंप्लाई होता ह कई आज है कि गई IV बार हमारी जो प्रॉललम होती हो कि इंटरणल लेवल पर होती हैं लिए हमारी सोच हमारी खराभ कंडिस्टिंग हमें हरा रही हम लोग यही बैठ जाते हैं अभी ही सोच क के बैठ जाते हैं आधानी कि सांती से बैठ रेखना और खुद सोचके देखना क्या रोने का वक्त है बिलकूल नहीं रोने का वक्त कौनसा है जब रिजल्ट आएगा और उसमें आपका सेलेक्षान नहीं हो रहा होगा तब रोले ना अभी रोने से क्या कुछ बदल जाएगा कुछ भी नहीं बदले ऐसा कुछ बनेगा बनाना आज विश्वास करते हो ना बिल्कुल अब मैं यह चीज बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं कि अगर अभी तक आपने दस परसेंट ही पढ़ाया तो आपका नीट 2022 में सेलेक्शन हो जागा बिल्कुल नहीं होगा जोटी उमीद आपको नहीं देना चा खतम कर लिया है और से 50 परसेंट बाकी है तो आप नीट 2022 में एक्सल कर सकते हो और बहुत अच्छे मार्क्स बिल्कुल समझ में आया कि काम करने की जरूत कहां पर है बिल्कुल यहां पर है पले यह तो सोचो कि इसको मजबूत कैसे करे अगर नीट 2022 की बात करे और एक सिफर साइड की बात करें दोस्तों तो कम से कम 90 दिन तो हमारे पास हैं ही अगर डेली आप 10 घंटे भी पढ़ते हो तो 900 घंटे हैं क्या यह कम होते हैं बिल्कुल नहीं पता है प्रॉब्लम कहां पर है डेली अगर आधे घंटे अपने मोटिवेशनल वीडियो पर भी वरबात करत हैं उसको 60 से डिवाइड करोगे तो 45 घंटे होते हैं आप 45 घंटे बेस्ट कर रहे होगे अगले 90 दिनों में सिर्फ आदे घंटे बरबात करते हो तो सोच कितने बरबात करते हो तो कि उन 45 घंटों में क्या कुछ बहुत अच्छा नहीं कर सकते थे कर सकते थे कहां काम करना ह लेरां यहां पर और यहां पर क्या कर रहे हो नहीं करते। वीडियो का जो एसेंस है वह आप समझ पा रहे हो पढ़ाई तो आप करीए लोगे अगर आप यह बोल रहे हो कि मैं आपका सेड्यूल बना दू तो गड़बट हो जाएक। एक मैं सेदूल बना के दूंगा सुबा 6 बजे से पढ़ाई करो आप उठते हो सुबा 8 बजे बालुजिकल साइकल पुरुढिस्टर्ब हो गई मैं जरूरी नहीं है कि सुबा 6 बजे उठो तभी रिजल्ट है जदूरी यह नहीं है कि रात को दो बजे सोगे रिजल्ट नहीं होगे जदूरी यह है पढ़ना और आपका कमफोर्ट मैं कैसे डिसाइड कर सकता हूं आप खुद डिसाइड कर सकते हुग नब्बे दिन है दोस्तों या तो करो या तो मर आज रोने से कुछ नहीं होगा वो त तीन घंटे का जो वक्त है आपका रोना दोना उसको डिसाइड करने है क्या पता यह भी चीज़ पॉसिबल है कि आप अभी भी कर सकते हो लेकिन अभी भी आप हार मानके बैठे हो यह वही बात हो गई ना कि अब आप मानते हो ना बिल्कुल यह भी कहा जाता है कि टाइम ट है कि उसी तरीके सے ये a counseling has symmetry in this one है एक वगली और उनिक formasली चीजे मतलब एक ही तरीके से चल रही है बेर सक मेहनत करने से ही रिजल्ट आता है और मेहनत से ही रिजल्ट आगा में यह नहीं बोलना हूं कोई मिरैकल हो जागा अगर आप किसी मिरैकल का वेट कर रहे हो तब गढ़े में जा रहे हैं मेहनत करोगे तब ही रिजल करोगे 90 दिन है ना कुछ नहीं content पढ़ो और पूरा पी वाई क्यूस लगाओ सारे modules हटा दो modules ने करना कुछ भी ने करना है पले सरके lectures देखने हैं नोट्स बनाने हैं उसके बाद पी वाई क्यूस करना बस इतने से ही बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इतना minimum है भाई साब आपको करना ही होगा तर क्या modules ने करने कहिए सब ने करने नहीं अब नहीं करने हैं पहले इतना करना इतना करते हो टाइम बच जाता है तब कर लेंगा बहुत सारी चीजों करने में कुछ छूट जाता है और वह कुछ जो है वह अगर बहुत इंपोर्टेंट हुआ तो आपको ले डूबता है बिल्कुल हां मैं यहीं बोल रहा हूं कि आपका पी वाई क्यों चूट जाता है वह मौस्ट इंपोर्टेंट है अपनी कमजोरियों को समझो आपकी कमजोरियां फिजिकल लेवल पर नहीं है मेंटल लेवल पर है कंडिशनिंग बहुत ज्यादा खराब है कि 90 दिन बहुत कम होते हैं और हम नहीं कर पाएंगे बेसक कर पाओगे मेरी बातों का यकीन माओगे कि मोटिवेशन क्या होना चाहिए कि आपके पैरेंट्स आपके लिए सपना देख रहे हैं आप डॉक्टर बनोगे जिस दिन उनको रिजल्ट बताओगे कि हां पापा जी मेरा हो गया हां ममी जी मेरा हो गया सोचो वह खुशी कितनी बड़ी होगी उस खुशी को अभी करो कि जानवर और इंसान में सिर्फ एक चीज़ का फर्क होता है कि दिमाग उनके पास भी हमारे पास भी है लेकिन लोगों ठुक्ति-क भगवान ने जरूर भी हैं पर इन लकीयों को बदलने की ताकत अभी होगा तो आप क्यों नहीं आप भी कर सकते हैं कि वीडियो का एसेंस समझ में आया होगा अपनी सोच को अच्छी रखें कि खुद को ना हरने लिए मेरा यूटूब पे स्प्रिंट बैच चल रहा है मैं डेली आता हूं तीन बजे लाइव और फिदिक्स पढ़ाता हूं पूरी क्लास 11 मैंने खतम करवा दी है और क्लास 12 चल रहा है अभी मैंगनेटिजम और चल रहा है तीन बजे दो पर में आया करो यार लाइव पढ़ाता ह और पढ़ना किसी को अच्छा ने लगता मुझे भी अच्छा ने लगता लेकिन यार यही एक चीज है जिससे रिजल्ट है पढ़ना पढ़ाई उसको आप इसके नहीं कर सकते हो तो आव पढ़ने पेन होगा यहां से मजा नहीं आएगा पर करना तो पढ़ेगा ना और सब्सक्राइब करना चाहते हो नीट 2022 के लिए तो जोइन कर सकते हो बहुत एफ़ोडेवल को 2100 सारी चीज़े बैसिक से पराई जा रही है और अगर आप यह कोर्स खरीद लेते हो तो 999 रुपए की टेसरीस हमारी प्री आफ कॉस्ट मिल जाए अपनी आप से वादा करो कि कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं अरे ना सोच कि तेरी मंजिल कहां है अभी तो चलने का इरादा किया है ना हारेंगे होसला चाहे कुछ भी हो जाए यह किसी और से नहीं खुद से वादा किया है